तो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं vimalumrao। इस समय सुबह का टाइम है, सुबह मैं बाड़े में आया हूं। झाड़ू वगैरह जो है यहाँ पे लग गई है, कुछ कूड़ा मैंने भर दिया है, कुछ कूड़ा भरना बाकी है, इस तरह से ये भरना बाकी है, इधर पड़ा हुआ है। आज मैं बात करने वाला हूँ बीमारी को लेकर, बीमारी कैसे डायग्नोस करेंगे। जब भी हम सुबह बाड़े में आते हैं सबसे पहले हमको देखना होता है हमारे बाड़े में कोई समस्या तो नहीं है, सारी बकरियां जुगाली कर रही हैं कि नहीं, बकरे सभी एक्टिव हैं कि नहीं, किसी के साथ कोई समस्या तो नहीं है। यहाँ पर मैंने एक समस्या फेस करी है और अक्सर आप लोग भी फेस करते हो, होती रहती हैं, हैं बकरी पालन में ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपके पास समस्या नहीं आएगी। समस्याएं पर डे कुछ ना कुछ आनी है या नहीं आती हैं तो आपको देखना ज़रूर है बाड़े में। चलिए मैं समस्या आपको दिखाता हूँ जो आपके साथ भी हो सकता है। कैमरा कर लेते हैं बैक। कैमरा हमने बैक कर लिया है। ये बकरी आप देख रहे हैं, बकरी के ऊपर ये देखिए कुछ गेहूं के दाने दिख रहे हैं, ऐसा लगता है किसी बकरी ने उल्टी की है। यानी जहां पर ये बैठी रही है इसके पास कोई ना कोई बकरी जो है रही है जो उल्टी करती रही है। देखिए इसके सींग में लगा है ये, यानी इधर ये पड़ा हुआ है ये, यानी जो भी बकरी बकरा है वो दाना ज़्यादा खा गया है और उसी ने उल्टी किया है। अब इतनी बकरियों में आपको डायग्नोस करना होगा कि उल्टी कर कौन रहा है, उल्टी हो क्यों रही है। तो उल्टी का एक तो रीज़न हमको समझ में आ गया कि उल्टी क्यों हो रही है, उल्टी में दाने आ रहे हैं, यानी जो भी जानवर उल्टी कर रहा है उसने दाने अधिक खा लिए, इतना तो हमने डायग्नोस कर लिया। हट, ये देखिए यहाँ पर पड़ा हुआ है, तो गेहूं के दाने हैं, कल मैंने खिलाए थे, कल सुबह टाइम खिलाए थे, ठीक है। उल्टी आज हुई है, आज सुबह देखने को मिल रही है। यानी जो भी जानवर है एक तो चारा नहीं खा रहा होगा, जुगाली नहीं कर रहा होगा, जो भी उल्टी कर रहा है। रात में शाम को मैंने अमरूद के पत्ते वगैरह भी खिलाए थे, देखिए अमरूद का है, अमरूद के पत्तों की भी उल्टी करी है, ये देखिए। यानी शाम को उसने अमरूद के पत्ते खाए हैं, शाम को वो एक्टिव रहा है। सुबह मैंने गेहूं के दाने खिलाए थे, गेहूं था, जौ था, थोड़ा सा मटर मिक्स था, ये दो तीन तरह के दाने मिक्स हैं। तो इसमें देखिए जौ भी ये दिख रहा है, इधर ये पड़ा हुआ है, गेहूं भी है, और ये है अमरूद का पत्ता। यानी जानवर उल्टी कब करता है? जब उसके पेट में पॉइजन बनता है, कोई ना कोई चीज़ खा लेता है या दाने की मात्रा अधिक हो जाती है, तो इस तरह से उल्टी देखने को मिलती है। दाना उगलता है, जुगाली करता है तो चारा निकालता है, ज़्यादातर तो जुगाली नहीं करता है। अब मुझे सबसे पहले अब डायग्नोस कैसे करेंगे, अब इतनी बकरियों में तीस चालीस जो भी छोटे बड़े जानवर हैं, लगभग तीस चालीस हैं, तो अब इनमें हमको देखना होगा ये उल्टी करी किसने। तो सबसे पहले हम डायग्नोस करेंगे बकरों को कि बकरे जुगाली कर रहे हैं कि नहीं।
तो ये बकरा हमको जुगाली करता हुआ दिख रहा है, ये जुगाली कर रहा है, इसको मैंने देखा है। ये भी जुगाली कर रहा है, ये जो खड़ा है। ये बकरों की नई लोट जो है तैयार हो रही है, पिछली वाली जो है सब बिक गई है। तो ये दो तो हमको दिख गए। ये ब्रीडर भी जुगाली कर रहा है, यानी इसने नहीं किया है। यहाँ भी झाड़ू लग गई है, कूड़ा भरना बाकी है। तो इतना रात भर में इतनी मेघनी निकलती हैं। यहाँ भी देखो गेहूँ गेहूँ उल्टी उल्टी पड़ी है ये, यानी बहुत भयंकर तरीके से किया है। और सुबह दाना खिलाते समय ये चीज़ हमको ध्यान रखनी होगी कि जिसने भी किया है वो सुबह दाना ना खा जाए। यदि सुबह खा जाता है, इस तरह से पॉइजनिंग होती है, तो फिर मोर्टेलिटी भी होती है। ये देखिए दाने दाने पड़े हैं, यानी कल जो मैंने दाना खिलाया है उसमें से किसी ने बहुत ज़्यादा खा लिया है। वैसे अक्सर मैं उतना ही दाना खिलाता हूँ, रोज़ खिलाता हूँ। ये जो बकरा बैठा है एक ये है, ये भी जुगाली कर रहा है, वो भी जुगाली कर रहा है, इधर ये सारे जानवर जुगाली कर रहे हैं। दाना खाया किसने ज़्यादा है, इधर भी सब जुगाली कर रहे हैं। बड़ा वाला ब्रीडर भी जुगाली कर रहा है। ये कुछ गुमसुम गुमसुम सा दिख रहा है, देखता हूँ इसी को। अब देखेंगे कैसे। तो सबसे पहले तो इसको वॉच करना है। थोड़ा सा इसी का पेट टाइट दिख रहा है। तो जहाँ तक हमने सस्पेक्ट किया है कि ये जानवर हो सकता है, तो अब इसको हमको वॉच करना होगा। सुबह दाना देंगे तो इसको नहीं देंगे, देखेंगे ये खा रहा है कि नहीं खा रहा है। वैसे बाल तो हिला रहा है, इसका मतलब कुछ एक्टिव है, जुगाली नहीं कर रहा है। क्योंकि सुबह का टाइम है, देखना जब भी बाड़े पे आप जाओगे सुबह के टाइम सारे जानवर जो है आपको जुगाली करते हुए दिखेंगे। हम्म, इसने बहुत ज़्यादा गेहूं के दाने शायद खाए हुए हैं, चारों तरफ ये उगला है, इसने उगले पड़े हुए हैं। तो चूँकि ये वैसे तो सारी एक्टिविटीज़ सही दिख रही है। अब चलिए बात कर लेते हैं, यदि इस तरह से आपने पहचान लिया, डायग्नोस कर लिया कि आपके इस जानवर से उल्टी आ रही है, ये दाने उगल रहा है, अब करोगे क्या? जैसा मैंने आपको देखा दिखाया कि दोनों तरफ हिला के देखना है, पानी तो नहीं बोल रहा है। अब हमने सस्पेक्ट कर लिया है कि इसने दाना अधिक खाया है और दाना खाया है कार्बोहाइड्रेट युक्त, यानी गेहूँ जौ वगैरह खाया है। तो इसका मतलब है कि इसके लेफ़्ट साइड में कोई ना कोई दिक्कत हुई है। पानी बोल सकता है या पानी नहीं बोलेगा तो बहुत टाइटपन महसूस होगा, जैसा मैंने आपको दिखाया, काफ़ी इसका पेट टाइट दिख रहा है। तो हम यहाँ पर सोडा यूज करने वाले हैं। क्या पिलाएंगे? सोडा, खाने वाला सोडा दिन में दो चार बार पिलाएंगे। सरसों का तेल भी आप पिला सकते हो, पंद्रह बीस एम एल सरसों का तेल भी दे सकते हो, और कोई भी आफरे की दवा भी यूज कर सकते हो। यदि पेट फूला नज़र आता है, पेट में गैस नज़र आती है, तो इस तरह से यूज करना है। पानी नहीं आपको पिलाना है, दस बारह घंटे तक आप पानी नहीं पिलाओगे। यदि पानी पिलाते हो तो फिर समस्या बड़ी होने वाली है, फिर जानवर कई बार बचते भी नहीं हैं। बाकी जिस हिसाब से इसकी एक्टिविटीज़ हैं, लग नहीं रहा है कि इसने जो है दाना उगला होगा। बहुत ही पहचानना मुश्किल है कि इनमें से करी किसने है। तो थोड़ी देर और वेट करते हैं, एक एक का डायग्नोस करना होगा। सुबह आज दाना किसी को नहीं डाला जाएगा, क्योंकि इनमें से पता नहीं किसने खाया है ज़्यादा। अभी जो है मैंने कूड़ा भरा है, कूड़ा भरते ही पता चल गया है कि इसी बकरे ने जो है उल्टी करा है, क्योंकि अभी मैंने देखा इसने यहाँ पर उल्टी करी है, ये देखो, और इसके मुंह में भी लगा है ये, यानी उधर ये खड़ा हो रहा था तो ऐसा लग रहा था कि ये फुल एक्टिव है, लेकिन जो गेहूं के दाने उगल रहा है वो यही Bakra उगल रहा है। ये इसके मुंह पर आप देख सकते हो, पहले थोड़ा सा सस्पेक्ट हमने किया था कि यही हो सकता है, लेकिन इसकी एक्टिविटीज़ चूँकि फुल है इस वजह से समझ में नहीं आ रहा था। तो अभी क्लियर हो गया है। अब इसको हम खाने वाला सोडा जो है पिलाएंगे, दिन में दो तीन बार पिलाएंगे। इसको दाना नहीं देंगे, इसको पानी नहीं देंगे, इतना हमको करना होगा। बकरा जो है सही हो जाएगा। कुछ ना कुछ आपको वीडियो से जानकारी मिली होगी, सीखने को मिला होगा, और अक्सर आपके फार्म पर भी इस तरह की समस्या आती आ सकती हैं, आती रहती हैं। मिलते हैं फिर अगले वीडियो में, तब तक आप सभी लोगों से विदा लेते हैं। Bye bye, have good day, thank you.